ओम शांति। आज 23 दिसंबर 2022। आज की साकार मुरली से बाबा हम बच्चों को गुण सिखाते हैं नष्टो मोहा बनने का। जब हम ईश्वरीय मार्ग पर चलते हैं, परमात्मा की श्रीमत को धारण करते हैं, पवित्रता का व्रत लेते हैं, तो जो आत्माएं विकारों में घिरी हुई होती है वो हंगामा करते हैं, लड़ाई झगड़ा भी करते हैं और यही माया का एक रूप होता है। माया के विभिन्न रूपों को पहचानना और उनको परख करके विजयी बनने के लिए परमात्मा की श्रीमत को अच्छी तरह से अपने जीवन में धारण करना ज़रूरी है। बाबा ऐसे बच्चों को मदद भी करते हैं। अनेक प्रकार के चैलेंजेस आते हैं, लेकिन फिर भी अपने निश्चय के आधार पर श्रीमत पर चलते रहते हैं, उनको परमात्मा की शरण मिलती है। परमात्मा की शरण या परमात्मा की मदद प्राप्त करने का भी पात्र बनना होता है। अगर पात्र नहीं है तो परमात्मा की मदद ले नहीं पाते हैं। जैसे कि एक नाव है, उस नाव को लंगर से बंधी हुई है, किनारे से बंधी हुई है और पूरी रात उस पर चप्पू चलाते रहो तो भी एक किनारे से दूसरे किनारे वो पहुंच नहीं सकती है। क्यों? क्योंकि उसकी रस्सी जो है वो किनारे से बंधी हुई है, लंगर उठाया नहीं है और इसीलिए वो नाव वहीं रहती है। मेहनत करते हैं लेकिन पार नहीं होते हैं, सफलता नहीं पाते हैं। उसका रीज़न है कि उस लंगर को उठाया नहीं है। ऐसे ही अगर परमात्मा की श्रीमत को, ज्ञान को धारण करते हैं, चाहते हैं अपने जीवन में आगे बढ़े, लेकिन मोह के धागे अगर बंधे हुए हैं, मोह जाल में फंसे हुए हैं, मित्र संबंधी याद आते रहते हैं, तो परमात्मा के ज्ञान को अपने जीवन में पूर्ण रूप से धारण नहीं कर पाते हैं। नष्टो मोहा बनना, मोह के जाल को खत्म करना, ये खुद ही पुरुषार्थ करना है। जैसे सन्यासी भी सन्यास करते हैं, घर बार छोड़कर जाते हैं, तो सब कुछ छोड़ करके चले गए, लेकिन साथ में उनके होता है एक कमंडल और लाठी। तो कई बार कमल, कमंडल और लाठी के भी अटैचमेंट में, उसके आधार में फंस जाते हैं, तो उसको भी छोड़ना है। तो ऐसे ही बाबा कहते हैं श्रीमत पर चलेंगे, परमात्मा की शरण या पूरी मदद परमात्मा की मिलेगी, हर प्रकार के विघ्नों को पार कर सकेंगे। अगर मोह है तो मदद मिल नहीं सकती है या मदद प्राप्त कर नहीं सकते हैं। इसीलिए अपने आप को चेक करना है, मोह के धागे बंधे हुए तो नहीं है।
और इसके लिए पुरुषार्थ करना है। मोह से अगर मुक्त होना है तो आत्मिक स्थिति का अभ्यास करना। मैं आत्मा एक्टर हूँ और इस धरती पर अनेक बार अनेक अलग-अलग रोल प्ले किए हैं मैंने, तो ये भी एक रोल है। और दूसरा ड्रामा का ज्ञान, हर एक आत्मा का अपना पार्ट है, तो ये स्मृति में रखेंगे तो मोह से नष्ट हो जाएंगे, मोहजीत बन जाएंगे। तो आज सारा दिन में ये अभ्यास करके मोहजीत बने। आज के दिवस की यही शुभकामना। ओम शांति।